हेलो व्यूअर्स, एक बार फिर आपका स्वागत है Exploring Geology यूट्यूब चैनल पे। और ObjectiveGeology वीडियो सीरीज में हम लेकर आए हैं क्विज नंबर 25। तो हमारे टोटल क्वेश्चन नंबर 242, 250 हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और ये जो क्विज रहेगा वो Crystallography के ऊपर बेस्ड रहेगा, क्योंकि अभी हमने जियो लेक्चर सीरीज में Crystallography के लेक्चर डिटेल में डिस्कस किए थे और काफ़ी स्टूडेंट्स की तरफ से डिमांड आ रही थी कि सर जो ObjectiveGeology सीरीज स्टार्ट की हुई है उसको दोबारा आप स्टार्ट कीजिए, ठीक है। तो इसमें मुझे लगा कि क्योंकि Crystallography हमने अभी भी डिस्कस किया है जियो लेक्चर सीरीज में, तो ये उसी की कंटिन्यूटी में Crystallography से हम स्टार्ट कर रहे हैं ObjectiveGeology 2.0। ओके, इसमें हम ऑब्जेक्टिव पॉइंट्स डिस्कस करते हैं वन लाइनर की फॉर्म में, ठीक है। तो आप किसी भी टाइप के अगर competitive एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो इंटरनेशनल साइंस ओलंपियाड हो, CSIR NET हो, IITJAM, GATE या फिर UPSC का कोई एग्जाम जिसमें Objective टाइप के क्वेश्चन आते हैं, उन सब के लिए ये वीडियो सीरीज आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहता है, ठीक है। और आपका जैसा रिस्पॉन्स रहा इसके फर्स्ट पार्ट के लिए और आपकी जो डिमांड आ रही थी इसके लिए, उसी को ध्यान में रखते हुए हम ये सेकंड पार्ट लेके आए हैं। आगे बढ़ने से पहले नए व्यूअर्स को बताना चाहूँगा कि Exploring Geology group of online platform है जिसका मेन फोकस रहता है Geo-Sciences के बारे में सोसाइटी को अवेयर करना, competitive एग्जाम प्रिपरेशन स्टूडेंट्स की हेल्प करना और एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के बारे में एस्पिरेंट्स को इन्फॉर्म करना। अगर आप इस तरह की videos में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी हम नई वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। यूट्यूब के अलावा जो उसका Facebook ग्रुप, Facebook पेज और Telegram चैनल है और ब्लॉग भी है, इन सब के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से आप आसानी से जुड़ सकते हैं। अगर आप जियो साइंस से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो geolovers247@gmail.com ये हमारी ऑफिशियल Email Id है, यहाँ पे आप हमें भेज सकते हैं। तो चलिए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। जहाँ तक इस सीरीज के पैटर्न की बात है, ये बेसिकली तीन सेक्शन में वीडियो रहती है। फर्स्ट सेक्शन में हम वन लाइनर की फॉर्म में रिवाइज करते हैं पिछले कंसेप्ट को, ठीक है, जो प्रीवियस क्विज हमारी रही थी। सेकंड सेक्शन में हम आज का क्विज देखते हैं जिसमें टेन क्वेश्चन होते हैं और आज का क्विज जो है Crystallography के ऊपर बेस्ड है। और लास्ट सेक्शन में मैं आपको आंसर बताता हूँ आज के क्विज के, ठीक है। तो उसके बेस पे आपको आंसर मैच करके नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर लिखना होता है, ठीक है, आउट ऑफ टेन कितना आप गेन करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वन लाइनर के साथ। वन लाइनर में जो पिछला हमारा क्विज था वो MetamorphicPetrology के ऊपर बेस्ड था, क्विज नंबर 24 जो हमारा था, ठीक है। तो उसमें जो क्वेश्चन थे उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये बात की जा रही है कि जो ओरिएंटेशन और अरेंजमेंट ऑफ मिनरल ग्रेन्स रहता है मेटामॉर्फिक रॉक में, उसको उसका फैब्रिक बोलते हैं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि जो फैब्रिक है जिसमें प्लेटी, फाइलोसिलिकेट और ग्रेफाइट ग्रेन जो है प्रेफर्ड ओरिएंटेशन गेन कर लेते हैं, तो उसको हम बोलते हैं प्लेनर फैब्रिक, ठीक है। प्लेनर फैब्रिक होता है, लीनियर फैब्रिक फैब्रिक भी होता है, ठीक है। कई टाइप के फैब्रिक आपको देखने को मिलते हैं। तो इसमें नेक्स्ट जो है लीनियर फैब्रिक के बारे में पूछा गया है कि जो एम्फीबोल लाइक ग्रेन्स जो होते हैं वो जब एक पर्टिकुलर ओरिएंटेशन गेन कर लेते हैं तो उससे लीनियर फैब्रिक जनरेट होता है, ठीक है। नेक्स्ट टेक्टोनाइट के बारे में बात की जा रही है कि जो कि कैरेक्टराइज होता है वन और मोर फोलिएशन से, तो उसको हम बोलते हैं एस टेक्टोनाइट, ठीक है। टेक्टोनाइट के ऊपर भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि जो रायोलॉजिकल बिहेवियर है रॉक्स का वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो वो डिपेंड करता है मिनरल कंपोजिशन के ऊपर, ठीक है, क्योंकि कई फैक्टर यहाँ पे कंट्रोल करते हैं, तो एक फैक्टर जो है मिनरल कंपोजिशन है। नेक्स्ट ये पूछा गया है कि जो, जो अलाइनमेंट होता है लेटी ग्रेन्स का लो ग्रेड मेटामॉर्फिक रॉक्स में, उसको लेपिडोब्लास्टिक बोलते हैं। ये पर्टिकुलर टेक्सचर है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो है कॉन्ट्रास्टिंग प्लेनर डोमेन्स, जो अलग अलग लेयर आपको देखने को मिलती है अलग अलग कंपोजिशन की, अलग अलग कलर की, उनको बोलते हैं माइक्रोलिथोन्स। नेक्स्ट में ये पूछा गया है कि जो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है वो जो है किस तरीके से अपना इम्पैक्ट डालता है, तो उसमें क्या होगा कि वो स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है उसको इंक्रीज होती है जब हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर पड़ता है, और जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज होता है, ठीक है। तो ये स्पेसिफिक ग्रेविटी है ये इंक्रीज करती है। नेक्स्ट ये है कि जो काइनाइट है वो किस टाइप के मिनरल का एग्जाम्पल है। ये स्ट्रेस मिनरल यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिए गए थे, स्ट्रेस, एंटी स्ट्रेस और नन, ठीक है। तो स्ट्रेस मिनरल्स में आता है काइनाइट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार डायरेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट जेडाइट के बारे में बात की जा रही है कि जेडाइट प्रिंसिपल कैरियर है, जेडाइट इक्लोगाइट फेस की अगर हम बात करें वो सोडियम के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो इसकी जो कंपोजिशन है उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये जो प्रीवियस हमारा क्विज था उसके ऊपर वन लाइनर की फॉर्म में आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रहता है। अब देखते हैं आज का जो क्विज है जिसमें टेन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो Crystallography में क्योंकि जो पहला हमारा पार्ट था ObjectiveGeology सीरीज का, उसमें हम ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस कर चुके थे Crystallography के। बेसिकली वहाँ पे Crystallography और मिनरलॉजी इकट्ठा हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो वहाँ पे ट्वेंटी Crystallography के क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे और ट्वेंटी मिनरलॉजी के डिस्कस किए थे, ठीक है। तो ये Crystallography का आप क्विज नंबर थ्री मान सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर twenty one to thirty हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया है the plane lattice of various shapes are called. तो जब लेटिस है जो प्लेनर है तो मतलब टू डायमेंशन की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे उसको क्या बोला जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। नेक्स्ट ये है कि जब number of shapes by planar lattice, ठीक है, नंबर ऑफ शेप्स आपको बतानी है प्लेनर लेटिस में कितनी बनती है, ठीक है। तो अगर आपने अभी जो हम जियो लेक्चर सीरीज डिस्कस कर रहे हैं, अगर उसमें आपने Crystallography के लेक्चर हमारे फॉलो किए हैं तो आप इसको आसानी से आंसर कर सकते हैं और आप इस क्विज में अच्छा स्कोर गेन करेंगे, ठीक है। अदरवाइज आप लेक्चर देखिए, बुक से पढ़िए और फिर अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है तो उस हिसाब से, क्योंकि आप काफ़ी टाइम पढ़ते होंगे तो ये एक प्रकार से आपका रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है इस क्विज को अगर आप यूटिलाइज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है a type of lattice is the arrangement of nodes in three D, ठीक है। थ्री डी में जो यहाँ पे टू डी में बात की जा रही थी जो प्लेनर लेटिस की है, तो थ्री डी में जब अरेंजमेंट होता है नोड्स का उसको क्या बोला जाता है, ये आपको यहाँ पे बताना है। आगे ये पूछा गया है कि एक डेफिनेट स्ट्रक्चर जो कि ऑब्टेन किया जाता है arrangement of nodes in three D, उसको क्या बोला जाता है, ठीक है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट टर्म है।
आगे पूछा गया है there are how many arrangement which can be obtained by repeating the plane lattice in three D and also known as, तो इसको सेकंड क्या बोला जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे दो क्वेश्चन आपके एक साथ कवर हो रहे हैं, एक तो ये कि कितने टाइप के अरेंजमेंट होंगे और दूसरा उसको क्या कहा जाता है, ठीक है। आगे बात की जा रही है कि जो सी टाइप यूनिट सेल है, यूनिट सेल हमने देखा था अलग अलग टाइप की, P type, F type, C type, I type, ठीक है। तो जो सी टाइप की यूनिट सेल होती है उसमें जो लैटिस नोड्स हैं वो आपको कहाँ कहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट लोकेशन है यहाँ पे जो आपको बतानी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जो कॉमन सिमेट्री ऑपरेशन है फॉर ए पॉइंट ग्रुप वो कौन कौन से हैं। उसमें एक तो रिफ्लेक्शन है, एक यहाँ पे आपको कंप्लीट करना है और एक इन्वर्जन है, ठीक है। तो थर्ड टाइप का कौन सा है वो आपको यहाँ पे बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जो प्लेन ऑफ सिमेट्री है वो कौन सा सिमेट्री ऑपरेशन से प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो तीन मेनली होते हैं जो कि आपको देखने को मिलते हैं, plane of symmetry, axis of symmetry और सेंटर ऑफ सिमेट्री, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये बताना है कि प्लेन ऑफ सिमेट्री जो है वो कौन से सिमेट्री ऑपरेशन से ऑब्टेन होता है, प्रोड्यूस होता है। क्वेश्चन नंबर 29 में ये पूछा गया है कि individual and combination of symmetry elements in 2D may produce maximum how many different point group, ठीक है। तो पॉइंट ग्रुप जो है 2D में हो सकते हैं और 3D में हो सकते हैं। तो यहाँ पे 2D में आपसे पूछा गया है कि जो सिमेट्री एलिमेंट हैं, plane of symmetry, axis of symmetry, ठीक है, ये 2D के सिमेट्री एलिमेंट है। तो इसके बेस पे आपको ये बताना है कि कितने maximum number of point group produce किए जा सकते हैं 2D में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें ये पूछा गया है क्योंकि जो सिमेट्री एलिमेंट्स की कंपेटिबिलिटी के बेस पे उसमें number of point group produce होते हैं Crystallography में, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि जो कॉमन सिमेट्री एलिमेंट्स है, plane of symmetry, axis of symmetry और सेंटर ऑफ सिमेट्री, इन तीनों के बेस पे कितने पॉइंट ग्रुप जो है अवेलेबल होते हैं Crystallography में और उनको एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया था, इसको भी आपको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो ये वन लाइनर की फॉर्म में काफ़ी इंटरेस्टिंग रहती है, यहाँ से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार देखने को मिलता है, ओके। और ये आपका रिवीजन भी जो है अच्छे से हो जाता है इससे। नेक्स्ट सेक्शन में मैं आपको आंसर बताऊंगा आज के क्विज के, ठीक है। आप पिछली स्लाइड्स पे वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अच्छे से समझना है और उसके बाद जो है आगे बढ़ के आपको आंसर करना है, ठीक है। और जैसे आप क्वेश्चन के आंसर देखेंगे उसके आपको मैच करना और नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर लिखना है, ठीक है। आउट ऑफ टेन कितना रहता है, अगर आपका सेवन टू एट रहता है, ठीक है, या इससे ऊपर रहता है तो आपकी जो नॉलेज है Crystallography की ये काफ़ी अच्छी है। अगर फाइव टू सेवन आपका रहता है, ठीक है, तो आपको इस पर थोड़ा फोकस करने की जरूरत है, और इससे कम अगर रहता है तो वो मैं मानता हूँ कि पूर है, ठीक है, आपको इस पर काफ़ी फोकस करने की जरूरत है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। अब आंसर्स देखते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसका आंसर जो हो जाएगा यूनिट मैस, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्लेन लेटिस की बात की गई है, तो यूनिट सेल नहीं है, ये यूनिट मैसेज है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे अगर हम प्लेन लेटिस में बात करें तो फाइव जो है शेप्स जनरेट होती हैं प्लेन लेटिस से, ठीक है। आगे स्पेस लेटिस के बारे में बात की जा रही है कि जो थ्री डी में नोड्स का अरेंजमेंट जो होता है उसको हम स्पेस लेटिस बोलते हैं, उससे जो वॉल्यूम ऑक्यूपाई होगा। एक डेफिनेट स्ट्रक्चर जो कि अरेंजमेंट ऑफ नोड से थ्री डी में ऑब्टेन होता है उसको यूनिट सेल भी बोला जाता है, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है, आपको ध्यान रखनी है। आगे जो हम बात कर रहे थे कि जो थ्री डी में जो अरेंजमेंट होता है नोड्स का, उसके बेस पे 14 अरेंजमेंट पॉसिबल है, ठीक है। इनको 14 ब्रेविस लेटिस भी बोला जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सी टाइप यूनिट सेल की बात की जा रही है। सी टाइप यूनिट सेल में जो आपको कॉर्नर पे नोड्स देखने को मिलेंगे और उसके साथ साथ एक पेयर ऐसा होगा जिसके अपोजिट फेस पे भी आपको जो है पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये सी टाइप का करैक्टरिस्टिक्स है, ये आपको ध्यान रखना है काफ़ी अच्छे से, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको अलग अलग ध्यान रखने हैं, जो पी टाइप है या एफ टाइप है या सी टाइप है, उन सब के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, ठीक है। ये बेसिकली इस तरीके से मुझे आपको क्वेश्चन देने का मतलब ये है कि आप उसको ओवरऑल एक्सटेंड कर सकें, बाकी जो उससे एसोसिएटेड कंसेप्ट है उनके ऊपर भी इंप्लीमेंट कर सकें। ओके, क्वेश्चन नंबर जो 27 था उसमें आंसर हो जाएगा रोटेशन, नेक्स्ट में रिफ्लेक्शन, ठीक है। यहाँ मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ क्योंकि जो नेक्स्ट वीडियो रहेगी उसमें फिर हम इसकी एक्सप्लेनेशन देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर 10 हो जाएगा, यहाँ पे 32 और यहाँ पे क्रिस्टल क्लासेस, ठीक है। आपको अपने आंसर मैच करने हैं और नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर लिखना मत भूलिएगा, ठीक है। तो वीडियो को अच्छे से यूटिलाइज करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके चलना है। अगर आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो जेपी बनवाला के नाम से Facebook पे मेरी आईडी और Facebook के अलावा टेलीग्राम, LinkedIn और ट्विटर पे भी अवेलेबल है। ये सारे लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से आप आसानी से जुड़ सकते हैं। वीडियो के बारे में फीडबैक देना है, क्या क्या आप इसमें चेंजेस चाहते हैं, किस तरीके से इसको हम इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इसको अच्छे से यूटिलाइज करना है और इसी के साथ जो हमारा जियो लेक्चर सीरीज है वो कंटिन्यू रहेगा, ठीक है, वो भी चलता रहेगा। और ये इसको आप रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से यूटिलाइज कर सकते हैं क्योंकि आ, आजकल जो लॉकडाउन चल रहा है आपके पास काफ़ी टाइम होता है पढ़ने के लिए, ठीक है। तो काफ़ी टाइम पढ़ने के बाद जो है आपको अपने आप को एनालाइज भी करना है, रिवाइज भी करना है। तो ये मुझे लगा कि ये काफ़ी अच्छा पैटर्न है। इस तरीके से अगर आप वन लाइनर की फॉर्म में, फिल इन द बैलेंस की फॉर्म में क्विज को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रहता है और इससे एसोसिएटेड जो कंसेप्ट होते हैं वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा आज का discussion. Thank you very much for watching this video. Keep learning, keep sharing, be happy. जय हिंद।